Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार विधानसभा की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है बिहार विधानसभा सचिवालय में, ये फ्रेंड्स आपके वेरियस पोस्ट के लिए जारी की गई है, जिसमें आपके ASO, assistant caretaker, junior clerk, reporter, PA, steno, library and office attendant की पोस्ट है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस वीडियो में इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करते हैं। जो भी यहाँ पर वैकेंसीज हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाती है, जिसमें assistant section officer, assistant caretaker, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर है जीरो वन स्लैश दो हज़ार चौबीस, जीरो टू स्लैश दो हज़ार चौबीस एडवर्टाइजमेंट है जूनियर क्लर्क के लिए, जीरो थ्री स्लैश दो हज़ार चौबीस है रिपोर्टर, पर्सनल असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर के लिए, और जीरो फोर स्लैश दो हज़ार चौबीस है library attendant, office attendant post के लिए। आप चाहें तो सभी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके अकॉर्डिंग जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें उसके लिए फ्रेंड्स आपको अप्लाई यहाँ पर करना होगा। तो नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई नाउ का, अभी आवेदन करें का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है रजिस्टर here का, आप रजिस्टर here पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट करना है आपके नेम का। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना होगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी आपका नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे और इस नाम को आप यहाँ पर कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद आपको आपकी मेल आईडी देनी है, आपका जेंडर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, डिग्री है, टेन प्लस टू पास है या आप ओनली केवल दसवीं क्लास पास आउट हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ओनली दसवीं पास हैं तो आप दसवीं पास वैकेंसी के लिए एप्लीकेबल होंगे। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप ट्वेल्थ साथ में टेंथ की वैकेंसी के लिए एप्लीकेबल होंगे और अगर आपके पास डिग्री है तो आप सभी वैकेंसीज के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आपसे पूछा गया है कि जीरो वन स्लैश दो हज़ार उन्नीस की जो वैकेंसी थी रिपोर्टर पोस्ट के लिए, अगर आपने उसका आवेदन किया है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। बिहार गवर्नमेंट में फ्रेंड्स आपने तीन साल तक कोई कंटिन्यूस सर्विस की है तो आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है डिफेंस सर्विस में तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं। परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी क्या है और टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या है वो आपको देना है, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। बिहार का अगर डोमिसाइल आपका है तो आप यस कर सकते हैं, अगर आप बिहार के निवासी नहीं हैं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना स्टेट, जो भी आपका स्टेट है जहाँ से आप बिलोंग करते हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे और आप केवल जनरल से ही अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर आपको देना होगा।
अगर फ्रेंड्स आप बिहार के निवासी हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे और इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कैटेगरी का, तो general, EWS, SC, ST जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है तो आपको जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर देना होगा। आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर आ जाएगा। आपका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद आपको क्लिक करना है सेंड ओटीपी पर। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपके पास ओटीपी आती है तो आपको यहाँ पर देखिए कंफर्म ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से ओटीपी को कंफर्म कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए ओटीपी जब सक्सेसफुली वेरीफाइड यहाँ पर हो जाएगी, आप इसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक टैब मिलता है रजिस्टर का, आप दिए गए रजिस्टर टैब पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका फ्रेंड्स जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन टू कंटिन्यू का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस अब आप कंप्लीट हो गया है। अब आपको फ्रेंड्स लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स दोबारा से आपको क्लिक करना होगा उसी ऑप्शन पर जिससे आपने रजिस्ट्रेशन किया था, जो कि है अप्लाई नाउ का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर फ्रेंड्स एक पासवर्ड सेंड किया जाता है, तो अपना मोबाइल नंबर या एप्लीकेशन आईडी जो भी आपको यहाँ पर मिली है वो आप दे सकते हैं। आपका पासवर्ड जो मिला है वो आप दे सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा आपको आपके फादर नेम का, इसके बाद मिलेगा आपको आपके मदर नेम का। इसके बाद आपको यहाँ पर रिलीजन सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। आईडी प्रूफ में फ्रेंड्स आप Aadhaar card, voter ID, PAN card, driving licence, passport या कोई भी गवर्नमेंट आईडी सेलेक्ट कर सकते हैं। उस आईडी कार्ड का नंबर आपको देना है। आइडेंटिफिकेशन मार्क में कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बन का निशान है आपके चेहरे, हाथ, पैर पर, तो आप उसकी जानकारी देंगे, नहीं तो आप नो मार्क करेंगे। अगर आप ग्रैंडसन या ग्रैंड डॉटर हैं freedom fighter of Bihar state की, तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में सबसे पहले टेंथ की जानकारी आपको देनी है, तो आपके यहाँ पर स्कूल का नाम क्या है वो आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपके बोर्ड का नाम देना है, आपका रोल नंबर देना है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या रहा है वो जानकारी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो परसेंटेज है वो आपको देना है। अगर देखिए आपने वहाँ पर क्वालिफिकेशन सिर्फ टेंथ सेलेक्ट की है तो टेंथ की ही जानकारी देनी पड़ेगी, टेंथ प्लस टू भी सेलेक्ट किया है तो टेंथ एंड ट्वेल्थ देना पड़ेगा, और डिग्री सेलेक्ट की है तो तीनों की जानकारी आपको देनी होगी। यही चीज़ फ्रेंड्स आपको यहाँ पर टेन प्लस टू में देना है। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देना है आपके बोर्ड का नाम, आपके फ्रेंड्स स्ट्रीम कौन सी है अब वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका रोल नंबर देना है, उत्तीर्ण होने का जो वर्ष है वो आपको देना है और आपका जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर देना होगा। ऐसे ही डिग्री में फ्रेंड्स आपने किस इंस्टीट्यूट से इसको पास किया है वो आपको देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके जो बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम है वो आपको देना है। कोर्स की ड्यूरेशन क्या है, आप कोर्स का नाम क्या है वो आपको देना होगा, तो अपना कोर्स का नाम आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
ईयर ऑफ पासिंग क्या है तो वो आपको सेलेक्ट करना होगा और आपको यहाँ पर आपका जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। तो बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आता है एड्रेस ऑप्शन। तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं आपके एड्रेस में, तो फ्रेंड्स ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा आपके अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर जो भी डाटा एंटर की है ये सिर्फ सैंपल के तौर पर की है, आपको आपका एक्चुअल डाटा यहाँ पर देना है। इस आपको आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, पुलिस स्टेशन देना है, पिन कोड आपको देना है। अगर ये एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग इसकी एंट्री कर पाएंगे। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद ही आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर मान लीजिए आपका एड्रेस अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपका क्या एड्रेस है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं और उसके बाद आप अप्लाई एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। तो देखिए सबसे पहले फोटोग्राफ है 10 से 100 के बी में, सिग्नेचर है 10 से 100 के बी में, जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। इसके बाद टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो आपको अपलोड करना है, टेन प्लस टू का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है और ये आपका पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगा। डिग्री का सर्टिफिकेट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है, आधार कार्ड आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है और आपका कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में ही अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं ये सब आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अगर आपने डिग्री सेलेक्ट किया है तो ही आपको तीनों ऑप्शन सेलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड करने हैं। टेंथ या ट्वेल्थ आपने सेलेक्ट किया है तो आपकी जो भी हायर क्वालिफिकेशन है वहाँ तक ही आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स मिलता है आपको प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर ले, पढ़ ले, उसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर कर सकते हैं। कोई भी गलती हो गई है तो बैक जाकर सही कर ले, कोई भी गलती नहीं है तो आप इसे फाइनल सबमिट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपका देखिए फ्रेंड्स जो भी आपने डिटेल्स फिल की हैं उसके अकॉर्डिंग आप किन किन एडवर्टाइजमेंट के लिए एप्लीकेबल हैं। जैसे हमारी जो भी हमने प्रोफाइल क्रिएट किया है, जो भी जानकारी फिल की है, उसके अकॉर्डिंग हम सभी एडवर्टाइजमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जिस भी पोस्ट के अप्लाई आप करना चाहें आपको फ्रेंड्स अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जिस भी पोस्ट को आप सेलेक्ट करते हैं उसमें फ्रेंड्स अब आपको प्रेफरेंस देनी है, तो आप यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग जो भी नंबर वन पे प्रेफरेंस देना चाहें इस तरह से आप फ्रेंड्स जो प्रेफरेंस है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आप किसी प्रेफरेंस को नहीं देना चाहते हैं तो नहीं दे सकते हैं। अगर आपको ऊपर या नीचे इनको प्रेफरेंस को करना है तो आप यहाँ पर इस तरह से आप इसको यहाँ से ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। इसके बाद आप अप्लाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगने वाली है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद आप मेक यूजिंग पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप आ जाएंगे इस पोर्टल पर जहां से आपको आपका जो पेमेंट है वो करना होगा। मल्टीपल ऑप्शंस है, कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, किसी भी बैंक की यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। तो आपके सामने ऑप्शंस हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन के थ्रू पेमेंट करना चाहें आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स अपना पेमेंट कंप्लीट कर लेंगे। जब आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना फाइनल प्रिंट आउट सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स पेमेंट जब आपका वेरीफाई हो जाएगा तो आपको देखिए ऐसे मैसेज मिलेगा, your payment was successful, click here to proceed. आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए आपने आवेदन किया है उसके सामने आपको यहाँ पर आपके एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट आउट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब मान लीजिए आप किसी अदर पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अप्लाई का लिंक यहाँ पर मिल जाता है। आप सेम अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और अपने जो फॉर्म है उसका फ्रेंड्स जो पेमेंट है वो आपको अब करना होगा। पेमेंट आपको फ्रेंड्स अलग अलग करना है, हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग पेमेंट आपका लगने वाला है और इसके लिए भी कैटेगरी के वाइज और फ्रेंड्स पोस्ट के अकॉर्डिंग अलग अलग पेमेंट है जो कि आप नोटिफिकेशन पर या जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर सारी अपडेट प्रोवाइड कर दी है कैसे आप बिहार विधानसभा का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.